नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali. Grahon Ka Khel कार्यक्रम के इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आमतौर पर माता पिता यही कहते हैं कि हमने जो भी दुख दर्द झेले हैं हमारे बच्चे ना झेले, बच्चे बेहतर काम करें, बेहतर पढ़ाई लिखाई करके कुछ बन कर दिखाए। लेकिन बच्चे हैं कि पढ़ाई में आनाकानी करते हैं। तो ये चार उपाय आपकी जिंदगी में, बच्चों की जिंदगी बदलने में मदद करेंगे। आजकल के पेरेंट्स को ज्यादातर चिंता अपने बच्चों के भविष्य को लेकर होती है। वैसे भी बच्चों की पढ़ाई को लेकर कोरोना काल के बाद डिस्ट्रैक्शन बढ़ गया है, क्योंकि गैजेट्स पर पढ़ाई पर वो लोग फोकस ज्यादा करते हैं। पेरेंट्स का चिंतित होना गलत नहीं है, क्योंकि हर माँ बाप तो यही उज्जवल भविष्य बच्चों का चाहते हैं। मेहनत भी बच्चे करते हैं, लेकिन डिस्ट्रैक्शन बहुत ज्यादा होता है। नोटिफिकेशन के चक्कर में ऐसे परेशान हो चुके हैं कि उनके आगे और पीछे का कोई भविष्य की वो चिंता नहीं करते हैं। देखिए, ज्योतिष शास्त्र में चंद्रमा को मन और मस्तिष्क का स्वामी कहा गया है। आजकल के बच्चों में चंद्रमा कुछ ज्यादा ही डैमेज होते जा रहे हैं। शास्त्र में घर को आपको पढ़ाई के अनुकूल बनाने के लिए बहुत कुछ करना होगा और माँ बाप को भी बहुत सारे त्याग करने चाहिए। माँ बाप अगर दिन भर मोबाइल में रील देखते हैं और बच्चों को आप कहते हैं मोबाइल हाथ में नहीं लेना, तो ये ज्यादती होगी। लेकिन <clears throat> आप भी थोड़ा सा सुधरें ताकि बच्चे देख सकें। ये उपाय आपके बच्चों की पढ़ाई में फोकस करने में, करियर को बनाने में मददगार हो सकते हैं। तो ये चार उपाय आपको नोट करने चाहिए। सबसे पहला, दिन की शुरुआत जो होती है वो बच्चों के तीन मिनट का टाइम लगता है। आप लोटा बनाकर तैयार रहिए। सबसे पहले बच्चों को आप तांबे के लोटे में जल भर के थोड़ी दूर्वा, थोड़े लाल पुष्प डाल दीजिए और थोड़े से गेहूँ के दाने डालते हुए सूर्य को अर्घ्य देकर ही वो स्कूल रवाना हो। और ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। स्टूडेंट नियमित रूप से जब भी पढ़ाई करने बैठे, ओम सरस्वती ईश्वरी भगवती माता क्राम क्रीम ममः ज्ञान, मेरे ज्ञान को बढ़ाने के लिए देही फट स्वाहा, इसका ग्यारह इक्कीस बार जाप करके अगर पढ़ाई करने बैठते हैं तो बुद्धि का विकास होता है, स्मरण शक्ति बढ़ती है। जहाँ पर भी आपके बच्चे की स्टडी टेबल है उसके आसपास कोई भी गंदगी ना हो, फालतू की चीजें ना हो, बिखरी हुई ना हो। टेबल ईस्ट फेसिंग, यानी आप जब पढ़ाई कर रहे हैं तो आपका फेस ईस्ट या नॉर्थ की तरफ होगा तो पढ़ाई में मन ज्यादा लगेगा, पॉजिटिव एनर्जी आएगी और नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। प्रत्येक बुधवार बच्चों से ग्यारह बार गणेश जी का नाम लीजिए, ओम गंग गणपते नमः मंत्र का जाप करवाएँ। बच्चों के हाथ लगवाकर या उनके हाथ से गाय को हरे हरा घास जो होती है वो देना चाहिए और दूर्वा गणेश जी चढ़ाइए, इससे बुद्धि तेज होती है और साथ में मन पढ़ाई में लगने लगता है। और हो सके तो बच्चे जब स्कूल के लिए जा रहे हैं, तैयार हो रहे हैं, तो आप आदित्य हृदय स्तोत्र अपने टेप रिकॉर्ड में या अपने मोबाइल में आप लगा सकते हैं, उसका वीडियो या ऑडियो, ताकि बच्चों के मन में जब जाएगा तो सूर्य की तरह तेज बढ़ेगा और ये तेज और ओज बढ़ने से कॉन्फिडेंस बढ़ेगा।
और यही कॉन्फिडेंस उनकी एकाग्रता को बढ़ाएगा और सेल्फ स्टडी की तरफ उन्हें मोटिवेट करेगा। छोटी छोटी बातें प्रिय साथियों, करने से बड़े लाभ जरूर मिलते हैं। बच्चों के भविष्य के लिए आप चिंता छोड़कर अगर चिंतन करेंगे और बच्चों को हमेशा समझाने के बजाय उन्हें समझने की कोशिश करेंगे तो मजा आ जाएगा। सबसे पहला घर का वातावरण आपको अच्छा बनाना पड़ेगा। आपके बच्चों के उज्जवल भविष्य की मैं कामना करते हुए अपनी वाणी को यहीं विराम देना चाहता हूं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।